दोस्तों, ये है Xiaomi का Mi 11 Ultra और ये 120x zoom feature के साथ में आता है। तो ये जो स्मार्टफोन है इसका उपयोग करके मैं जो मून है उसे जूम करने की कोशिश करूँगा। वैसे मैंने यही सेम चीज़ Samsung Galaxy S21 Ultra के साथ में भी किया था, उसका जो रिजल्ट है काफ़ी इंप्रेसिव था। देखते हैं कि ये जो स्मार्टफोन है क्या ये वैसा अचीव कर पाता है या नहीं। वैसे इसमें ज़्यादा जूम दिया हुआ है, 20x ज़्यादा है, 120x टोटल जूम। देखते रहिए। इस स्मार्टफोन के साथ में मैंने डे लाइट में जूम ट्राई किया था और जो क्वालिटी थी काफ़ी बढ़िया थी। मैं आपको एक चीज़ बता दूं कि जितने भी स्मार्टफोन्स होते हैं जिनमें जो जूम फीचर होता है कुछ हद तक ऑप्टिकल जूम होता है और जैसे ही डिजिटल जूम शुरू हो जाता है तो जो डिजिटल जूम है वो कुछ लेवल तक आपको बढ़िया क्वालिटी देने वाला है, लेकिन एक लेवल के बाद जो क्वालिटी है वो इतनी कुछ खास नहीं होने वाली है। अब ये जो स्मार्टफोन्स है जिनमें 100x या 120x zoom feature दिया हुआ है उसमें कह सकते हैं कि मे बी 70 या 80% के बाद जो क्वालिटी है वो बहुत ही ख़राब हो जाती है, आपको क्लीन शार्प इमेज नहीं मिलने वाला है। लेकिन इतना छोटा स्मार्टफोन और इतना ज़्यादा जूम कर सकता है, ये भी एक बड़ी बात है। तो चलिए मैं आपको बताता हूँ कि मेरा एक्सपीरियंस कैसा रहा। मैंने मून को जूम करने की कोशिश की है इस स्मार्टफोन का उपयोग करके, Mi 11 Ultra। तो ये देखिए, यहाँ पर शायद आपको ऐसा लग सकता है कि मैं मून पर पहुँच गया हूँ, लेकिन मैं मून पर नहीं हूँ, धरती पर ही हूँ। और ये देखिए ऊपर है मून। और एक चीज़ आप देख सकते हैं कि मून के बगल में बहुत ज़्यादा पता नहीं क्लाउड है या क्या है, पर बहुत ज़्यादा ग्लेयर दिख रहा है, ये देखिए। और मैं जूम इन करने की कोशिश कर रहा हूँ, ये देखिए 4 8, और मून अब तक फोकस में नहीं आया है। ये देखिए फुल 36 जूम तक, और अब थोड़ा बहुत दिखना शुरू हो चुका है। और भी जूम इन करने की कोशिश कर रहा हूँ, लेकिन अब तक जो मून है वो फोकस में नहीं आ रहा है, पता नहीं क्यों। क्योंकि ऐसा इशू तो मैंने सैमसंग का जो S21 Ultra smartphone है उस पर फेस नहीं किया है। ये देखिए, ये है फुल 120x zoom और मून अब तक बिल्कुल भी दिख नहीं रहा है, ओवर एक्सपोज लग रहा है। मैं जो मोड है उसे चेंज करने की कोशिश करता हूँ। मैं फ़िलहाल जो फ़ोटो मोड है उसमें था, अब मैं नाइट मोड में चले गया हूँ। यहाँ पर तो मैक्सिमम 5x है, तो ये होपलेस है। तो नाइट मोड से मैं बाहर आ जाता हूँ और एक और मोड है इसमें, वो ट्राई करते हैं। ये देखिए यहाँ पर फिर से मैं 1x जो फ़ोटो मोड है उसे ट्राई करने की कोशिश कर रहा हूँ, टैप करके फोकस करने की कोशिश कर रहा हूँ मून पर, लेकिन ये शार्प नहीं आ रहा है। फुल जूम कर रहा हूँ, कुछ इफेक्ट नहीं है, मून फोकस में नहीं आ रहा है। ये देखिए, ये 23, 21, 18, हाँ हाँ कुछ नहीं हो रहा है। मैं टैप करके फोकस करने की कोशिश भी कर रहा हूँ, लेकिन जो रिजल्ट्स हैं वो मुझे नहीं मिल रहा है। तो अब मैं क्या करने वाला हूँ कि जो सुपर मून करके ऑप्शन है उसे मैंने सेलेक्ट किया है और ये देखिए अब इंस्टेंटली इमीडिएटली जो मून है एकदम शार्प हो गया है। ये जो शॉट है इनफैक्ट काफ़ी बढ़िया लगेगा, मैंने इसे ऑलरेडी शूट कर दिया है, मैं आपको थोड़ी देर के बाद बताऊंगा। लेकिन यहाँ पर मैं जूम इन करने की कोशिश कर रहा हूँ, 32, 34, 37, 40 तक पहुँच गया है और ये काफ़ी बढ़िया तरीके से देखिए मून फोकस में है।
और यहाँ पर ये जो सुपर Moon मोड है इसमें मैं मैक्सिमम 60x तक जा सकता हूँ। तो 60x is a good zoom option. और देख सकते हैं कि काफ़ी हद तक जो Moon है वो विजिबल है, उस पर जो क्रेटर्स है वो भी विजिबल है। ये देखिए। तो जैसा कि आपने देखा जो सुपर Moon फीचर है, जब मैं उसे सेलेक्ट करता हूँ तो जो Moon है बहुत ही बढ़िया तरीके से फोकस में आ गया है। लेकिन जब मैं नॉर्मल फोटो मोड यूज़ कर रहा हूँ तो वहाँ पर मुझे जो शार्पनेस है Moon का वो नहीं मिल रहा है। इनफैक्ट ऐसा इशू मैंने Samsung Galaxy S21 Ultra पर फेस नहीं किया था। उसमें जो फोटो मोड था उसने इमीडिएटली जो Moon है उसे फोकस किया था और बहुत ही आसानी से मैं जूम इन कर पाया था और स्टेबिलिटी भी काफ़ी बढ़िया थी। तो यहाँ पर वैसा टाइप का एक्सपीरियंस मुझे नहीं मिला है फ़ोटो मोड के साथ में। लेकिन अगर मैं सुपर Moon मोड यूज़ करता हूँ तो वहाँ पर काफ़ी हद तक जो क्वालिटी है अच्छी रही, जैसा कि आपने देखा। तो इस स्मार्टफोन से भी आप Moon शॉट्स शूट कर पाएंगे। मैं आपको फ़िलहाल एक शॉट बताता हूँ जो कि मैंने इसी स्मार्टफोन से शूट किया हुआ है। ये मैंने नॉर्मल जो सुपर Moon मोड है उससे शूट किया हुआ है, बहुत ही कम जूम किया है। और ऐसा शॉट लेके अगर आप मैनुअली जो फोटो है उसमें जूम इन करेंगे और सोशल नेटवर्क्स पर शेयर करेंगे तो काफ़ी बढ़िया लगने वाला है। ये देखिए। तो दोस्तों ये Xiaomi का Mi 11 Ultra से शूट किया हुआ Moon शॉट आपको कैसा लगा कमेंट्स के माध्यम से मुझे ज़रूर बताइए। इस वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिए और देखते रहिए।